इस वीडियो में आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग जानकारी मिलेगी कि Tehshil के दो सबसे बड़े अधिकारी, जैसा कि आप जानते होंगे, एक एसडीएम होता है और एक सीओ होता है। सीओ जिसके कहीं कहीं डीएसपी या एसीपी भी बोलते हैं। तो आप जानेंगे कि एसडीएम और सीओ में से कौन अधिक पावरफुल अधिकारी होता है और किसके क्या क्या कार्य होते हैं, किसका कार्य क्षेत्र क्या है और किसकी क्या शक्तियाँ हैं, किसको कौन सी शक्तियाँ प्राप्त हैं, ठीक है। और साथ में आप जानेंगे कि एक जिला लेवल पर डीएम और एसपी में कौन अधिक पावरफुल होता है, किसकी कार सक, कार्य और शक्तियाँ किसकी अधिक होती हैं। और साथ में आपको बताना होगा, कमेंट करके आपको अवश्य बताना होगा कि आपको कौन, आपकी नज़र में कौन अधिक पावरफुल होता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले बात करेंगे बड़ी इकाई के बारे में, ठीक है। जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे, एक जिला जो होता है वो कई तहसीलों से मिलकर बना होता है। एक जिले में दो, चार, पाँच तक तहसीलें जो हैं वो हो सकती हैं, ठीक है। अगर वहीं बात करें, वही जिला के दो सबसे बड़े अधिकारी कौन से होते हैं, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे, डीएम होता है और एसपी होता है। सबसे पहले इनके नामों के बारे में जान लेते हैं। देखिए, डीएम की फुल फॉर्म होती है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, जिसे हिंदी में जिलाधिकारी कहते हैं, और कहीं कहीं पर कई लोग जो होता है उसे कलेक्टर भी कहते हैं। लेकिन मैं आपको एक डीएम और कलेक्टर में थोड़ा जो है वो एक जो डाउट है वो आपको एक जो महत्वपूर्ण जो बिंदु है वो भी आपको बताऊंगा। और दूसरा जो पुलिस प्रशासन का सबसे बड़ा अधिकारी होता है उसे कहते हैं एसपी, जिसे कहते हैं सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, जिसे पुलिस अधीक्षक, हिंदी में पुलिस अधीक्षक भी कहते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एसपी के बारे में। जैसा आप सभी लोगों को पता होगा कि जो एसपी जो होता है वो पूरे जिले का पुलिस का सबसे बड़ा अधिकारी जो होता है वो होता है एसपी, ठीक है। एसपी के अंडर में पूरे जिले की जो भी पुलिस होती है, जो भी थाने हैं, जो भी चौकियां हैं, वो एसपी के अंडर में ही आ जाती हैं। एसपी पूरे जिला, जो भी पूरी जिला की पुलिस है उसे दिशा निर्देशित कर सकता है और मान लीजिए किसी थाने में मान लीजिए निरीक्षण कर सकता है, भाई कैसा कार्य कर रहे हैं, और जो भी है जांच कर सकता है पुलिस प्रशासन को लेकर, ठीक है। अब आपके मन में अगर एक डाउट हो कि भाई एसएसपी क्या होता है, तो एसएसपी नहीं जिले का सबसे बड़ा अधिकारी हुआ। देखिए, अगर किसी, अगर आपके डिस्ट्रिक्ट में एसएसपी की तैनाती है तो वहां पर पूरी जिले का सबसे बड़ा पुलिस अधिकारी एसएसपी होगा, ठीक है। जिले में एसएसपी की तैनाती भी की जाती है और एसपी की तैनाती भी की जाती है, ठीक है। अगर मान लीजिए आपके जिले में एसएसपी है, सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, आपको ध्यान रहे वहां पर एसएसपी क्या फुल फॉर्म हो गई, सीनियर, ठीक है, वो बड़ा, यानी कि सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस। देखिए एसएसपी और एसपी के बारे में थोड़ा मैं आपको बता दूं कि देखिए एसपी जो होते हैं वो सामान्य जिलों में एसपी की तैनाती की जाती है, जो शहरी ज़िले होते हैं या जो बड़े ज़िले होते हैं कहीं कहीं वहाँ पर उनकी एसएसपी की तैनाती की जाती है। अगर आपके ज़िले में एसएसपी है, तैनाती एसएसपी की है, तो वहाँ पर जिला पुलिस का सबसे बड़ा अधिकारी एसएसपी होगा, ठीक है। दोस्तों अगर वहीं बात करें हम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, जिला अधिकारी की, तो देखिए एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो होता है, मैं आपको सरल शब्दों में, अगर आसान भाषा में आपको एक ही शब्दों में बता दूँ तो जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो होता है वो पूरे ज़िले का मुखिया होता है, ठीक है? पूरे ज़िले का सर्वे सर्वा जो होता है वो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ही होता है, आप सरल शब्दों में समझ लीजिए। अब मैं अगर उसके कार्यक्षेत्र के बारे में बात करूँ तो देखिए जो एसपी जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ पुलिस प्रशासन का ही सबसे बड़ा अधिकारी होता है, ठीक है? पुलिस प्रशासन को ही दिशा निर्देशित कर सकता है। क्या आपने कभी देखा है कि एसपी ने किसी स्कूल का निरीक्षण किया जाके कि भाई पढ़ाई कैसी हो रही है? लेकिन जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट डीएम जो होते हैं वो पूरे ज़िले के जो भी, पूरे ज़िले में जो भी प्रशासन है, चाहे वो पुलिस प्रशासन है, चाहे वो स्कूल का प्रशासन है, पूरे ज़िले में जो भी प्रशासन है उसे दिशा निर्देशित कर सकते हैं। अगर डीएम को लगता है कि मान लीजिए इसमें कोई महामारी या मान लीजिए कोई बीमारी फैल रही है, कोई संक्रमण फैल रहा है, तो डीएम जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो होता है वो वहाँ पर लॉकडाउन लॉकडाउन लगवा सकता है। या मान लीजिए कहीं हालात ख़राब हैं, कहीं दंगा जैसी स्थिति है, तो वहाँ पर धारा 144 भी लागू कर सकता है, ठीक है। अगर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट चाहे तो वह जो भी जिला पुलिस जो होती है पूरे ज़िले की पुलिस को दिशा निर्देशित भी कर सकता है। वो किसी थानों में जाके थानों की जांच भी कर सकता है, थानों का निरीक्षण भी कर सकता है, और वो किसी स्कूल में जाके भाई स्कूल का भी निरीक्षण कर सकता है कि भाई स्कूल में कैसी पढ़ाई चल रही है। तो मैं आपको सरल शब्दों में बताऊँ कि जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो होता है वो पूरे ज़िले का सबसे बड़ा अधिकारी होता है, पूरे ज़िले का मुखिया जो होता है वो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट होता है। अब आते हैं अपने मेन टॉपिक पर कि एक एसडीएम और डीएसपी जो सीओ होता है, एक एसडीएम और सीओ में कौन अधिक पावरफुल होता है, किसके क्या कार्य हैं, किसके कार्य क्षेत्र क्या है और किसको अधिक शक्तियां प्राप्त हैं। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि जिस प्रकार एक ज़िले में डीएम और एसपी का रोल होता है, उसी प्रकार एक उपखंड में यानी कि Tehshil में डीएम की जगह एसडीएम और एसपी की जगह डीएसपी, डीएसपी जैसे सीओ कहते हैं उसका रोल होता है। यानी कि ज़िले में डीएम और एसपी और Tehshil जो होता है उसमें एसडीएम और डीएसपी, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे। अब मैं आपके उनके एसडीएम और सीओ के जो डीएसपी होता है उसके कार्य क्षेत्र और बता दूं आपको कि उसके कार्य क्या-क्या होते हैं, उसकी शक्तियां क्या-क्या हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सीओ के बारे में। देखिए सीओ की फुल फॉर्म सर्किल ऑफिसर या हिंदी में इसे क्षेत्राधिकारी कहते हैं। अलग-अलग प्रांतों में सीओ को अलग-अलग नाम से भी जानते हैं। जैसे मान लीजिए डीएसपी है या मान लीजिए एसीपी है, तो इन्हें भी सीओ के ये भी नाम जो है इन, इन नामों से भी सीओ को बुलाते हैं। अब बात करें भाई सीओ के कार्य क्षेत्र क्या है, तो देखिए सीओ जो होता है वो एक Tehshil में सीओ की नियुक्ति होती है। जो भी आपकी Tehshil है वहाँ पर एक सीओ मिलेगा आपको। सीओ के अंडर में कई थाने आते हैं। देखिए जो भी आपकी Tehshil में थाने हैं या चौकियां हैं वो सभी सीओ के अंडर में आते हैं। सीओ जो होता है जो भी उसकी Tehshil में जो भी थाना थाने पड़ते हैं, जो भी चौकियाँ, जो भी पुलिस प्रशासन पड़ता है, सीओ उसे दिशा निर्देशित कर सकता है, ठीक है। अगर आपके दिमाग में एक डाउट और हो कि भाई एसओ, एसएचओ या सीओ में से कौन बड़ा होता है, तो कि एसओ और एसएचओ एक थाने के इंचार्ज होते हैं, यानी कि एक थान एक थाने के सबसे बड़े अधिकारी होते हैं। लेकिन सीओ जो होता है, वो एक Tehshil लेवल का पुलिस प्रशासन का सबसे बड़ा अधिकारी होता है सीओ। तो सीओ जो होता है, वो उसके क्षेत्र में जो भी थाने हैं, जो भी चौकी जो भी पुलिस प्रशासन है, उन्हें वो दिशा निर्देशित कर सकता है। एसपी पूरी ज़िले की पुलिस को दिशा निर्देशित कर सकता है। लेकिन सीओ जो होता है, वो उसके अंडर में जो भी Tehshil में, उसकी Tehshil में जो भी क्षेत्र में थाने पड़ रहे हैं, जो भी पुलिस प्रशासन है, उन्हें दिशा निर्देशित कर सकता है। अब अगर बात करें एसडीएम की, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट की, तो देखिए जैसा कि मैंने पहले बताया है कि जिस प्रकार एक ज़िले में डीएम होता है, डीएम की वैल्यू होती है, उसी प्रकार एक Tehshil में एसडीएम की वैल्यू होती है। ठीक है, एक मैं आपको और बता दूं कि जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो होता है, वो राजस्व मामले जो होता है, वो जिला स्तरीय पर राजस्व मामले देखता है। पूरे जिले के जो भी राजस्व मामले हैं, जो भी खेती संबंधी, कृषि भूमि संबंधी जो भी वाद होते हैं, वो पूरे जिले मामले के कलेक्टर यानी कि वो डीएम देखता है। अगर वहीं बात करें Tehshil मामले की, तो Tehshil मामले जो भी कृषि प्रयोजन से जो भूमि के जो भी मामले होते हैं, वो एसडीएम के यहाँ सुनवाई होती है। ठीक है, और जैसा कि मैंने बताया कि एसडीएम जो होता है, वो Tehshil के सभी प्रशासन, जो भी Tehshil में प्रशासन है, उनकी निरीक्षण कर सकता है। जैसे मान लीजिए एसडीएम जो है पुलिस को भी दिशा निर्देशित, जो भी उसकी Tehshil की पुलिस है उसे दिशा निर्देशित कर सकता है। एसडीएम जो है धारा 144 भी लागू कर सकता है। लेकिन अगर वही बात करें सीओ की, तो सीओ तो अपना जो सॉरी जो सर्किल ऑफिसर जो पुलिस का सीओ जो होता है, वो अपना पुलिस प्रशासन ही देखेगा। जो भी उसके Tehshil में, जो भी उसके क्षेत्र में जो भी पुलिस प्रशासन है, तो वह अपने पुलिस प्रशासन को ही दिशा निर्देशित करेगा, पुलिस प्रशासन को ही देखेगा, कंट्रोल करेगा। लेकिन एसडीएम की बात करें तो एसडीएम जो है पुलिस, जो भी उसकी Tehshil है, जिस Tehshil का एसडीएम है, तो उस Tehshil की पुलिस प्रशासन को भी वो देख सकता है, दिशा निर्देशित कर सकता है, और जो भी Tehshil के अन्य प्रशासन हैं उन्हें भी देख सकता है। और यानी कि कहने को Tehshil का सर्वे सर्वा, Tehshil का मुखिया जो होता है एसडीएम होता है, और पूरे जिले का मुखिया जो होता है वो होता है डीएम।